Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूँ काव्या। सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगी नर्सरी से लाए हुए विंटर प्लांट्स को हम किस तरह रिपोर्ट कर सकते हैं, किस तरह की सॉइल हमें उन्हें देनी है। तो नर्सरी की जो shopping की वीडियो है मैंने अपलोड की है, अगर आपने अभी तक मेरी shopping नहीं देखी है तो ज़रूर उस वीडियो को देखिएगा। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आप ज़रूर चेकआउट कीजिएगा किस टाइप के प्लांट्स और कितने prices में उन्हें लाई हूँ, वो सारी मैंने उस वीडियो में शेयर की है, तो ज़रूर इस वीडियो को चेकआउट कीजिएगा। तो जो winter plants होते हैं उनकी सॉइल बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है उनकी ग्रोथ के लिए और फ्लावरिंग के लिए। अगर आप बहुत अच्छी फ्लावरिंग चाहते हो तो सॉइल आपको बहुत अच्छी बनानी होगी। तो आज की वीडियो में मैं वही शेयर करने वाली हूँ। तो winter plants की जो लाइफ होती है फ्रेंड्स वो काफ़ी छोटी होती है, यानी दो तीन महीने की ही होती है। उसी में उनकी ग्रोथ भी होनी होती है और फ्लावरिंग भी उन्हें करना होता है। जो winter plants होते हैं वो बहुत ही ब्यूटीफुल होते हैं, यानी फ्लावरिंग उनमें ज़्यादा क्वांटिटी में होती है, तो उसके लिए हमें बहुत अच्छी सॉइल देनी काफ़ी ज़रूरी है। तो जो सॉइल आज मैं देने वाली हूँ वो है, देखिए फ्रेंड्स, ये मेरा जो नॉर्मल जो गार्डन सॉइल है, यानी कि जो सॉइल मैं हमेशा बनाकर रखती हूँ वही सॉइल है। इसमें फिफ्टी परसेंट सॉइल है, थर्टी परसेंट सैंड है और ट्वेंटी परसेंट वर्मी कंपोस्ट मैं मिलाकर ही रखती हूँ। मेरा रेडीमेड सॉइल हमेशा ही रहता है। तो इस तरह की सॉइल में आप लगा सकते हो। तो जिन जो winter plants होते हैं उन्हें बहुत ही सॉफ्ट सॉइल की पसंद, सॉफ्ट सॉइल की ज़रूरत होती है, यानी बहुत ही पोरस सॉफ्ट सॉइल पसंद होती है। तो हमें उसी तरह की सॉइल बनानी होगी। तो ये जो सॉइल मैं बना रही हूँ ये पॉट के लिए है। अगर आप हैंगिंग बास्केट के लिए बना रहे हो तो आप सैंड की जगह पर कोकोपीट ऐड कर सकते हो, ताकि हमारा जो पॉट है वो लाइट वेट बना रहे। आप देख सकते हो जो हम नर्सरी से प्लांट लाते हैं उसकी सॉइल भी देखिए काफ़ी सॉफ्ट और बहुत ही पोरस होती है, यानी जैसे ही हम पानी डालते हैं तुरंत उतर जाता है। तो उसी तरह की सॉइल हमें अपने winter plants को देनी है। तो मैं इसमें थोड़ा और सैंड मिक्स कर रही हूँ ताकि हमारा जो सॉइल है वो बहुत ही अच्छा सॉफ्ट और पोरस बन सके। अब इसमें हमें ऐड करना है कुछ और फर्टिलाइज़र्स। तो सबसे पहले मैं ऐड कर रही हूँ seaweed granules. Seaweed granules एक बहुत ही अच्छा माइक्रोन्यूट्रिएंट का सोर्स है, ये बहुत ही अच्छा फर्टिलाइज़र होता है, ये ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र है। तो यहाँ पर मैंने एक मुट्ठी जो है सी वीड ग्रैन्यूल्स ऐड किया है। तो अगर आप पॉट वाइज बनाते हो तो आप एक चम्मच दे सकते हो। नेक्स्ट मैं ऐड कर रही हूँ बोन मिल। बोन मिल बहुत ही अच्छा सोर्स है फॉस्फोरस और कैल्शियम का, और ये बहुत ही अच्छा फर्टिलाइज़र है winter plants के लिए। ये रूट्स की ग्रोथ में हेल्प करेगा और फ्लावरिंग में भी हेल्प करेगा। तो आप ज़रूर बोन मिल ऐड कीजिएगा। अगर बोन मिल नहीं है तो आप डीएपी यूज़ कर सकते हो या आप रॉक फॉस्फेट भी यूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट हमें ऐड करना है फ्रेंड्स नीम खली। तो यहाँ पर मैंने एक मुट्ठी नीम खली ली है। नीम खली एक बहुत ही अच्छा फंगीसाइड का काम करता है। अगर आपके पास नीम खली नहीं है तो आप फंगीसाइड पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हो। नीम खली एक फर्टिलाइज़र का भी काम करता है, यानी इसमें नाइट्रोजन होता है जिससे हमारे प्लांट की लीफ ग्रोथ में हेल्प होगा। तो आप नीम खली ऐड कीजिएगा एक मुट्ठी। और जो नेक्स्ट हम ऐड करेंगे फ्रेंड्स वो है वर्मी कंपोस्ट। तो मेरे पास वर्मी कंपोस्ट है इसलिए मैं वर्मी कंपोस्ट ऐड कर रही हूँ। अगर आपके पास वर्मी कंपोस्ट नहीं है आप काउडंग कंपोस्ट भी डाल सकते हो या आप किचन वेस्ट कंपोस्ट भी ऐड कर सकते हो। तो वैसे तो इसमें कंपोस्ट है बट मैं इसमें और ऐड कर रही हूँ ताकि हमारा जो सॉइल है वो काफ़ी रिच हो। जितनी अच्छी फर्टिलाइज़र हमें जो हम जो है ऐड करेंगे सॉइल में उतना ही अच्छा जो है हमारा प्लांट फ्लावरिंग करेगा। और इसमें मैं ऐड कर रही हूँ फ्रेंड्स चाय की पत्ती। तो ये सूखी हुई चाय की पत्ती है। हमारे जो जितने भी फ्लावरिंग प्लांट्स होते हैं उन्हें एसिडिक सॉइल पसंद होता है। तो सॉइल को एसिडिक बनाने के लिए मैंने इसमें चाय पत्ती ऐड की है। अब हम लगा लेंगे प्लांट को। तो जो पॉट में ले रही हूँ फ्रेंड्स ये हैंगिंग बास्केट का ही पॉट है, यानी हैंगिंग पॉट ही है। बट मैं कहीं हैंग करने वाली नहीं हूँ क्योंकि मेरे गार्डन में कहीं हैंग करने के लिए स्पेस नहीं है। तो मैं इसे ज़मीन पर ही रखने वाली हूँ, इसीलिए मैं ये सॉइल ले रही हूँ। बट अगर आप हैंगिंग बास्केट के लिए सॉइल बना रहे हो तो आप सैंड की जगह पर कोकोपीट लीजिएगा, उससे आपका जो सॉइल है वो काफ़ी लाइट वेट होगा और हैंगिंग बास्केट के लिए वो परफेक्ट सॉइल होता है। तो आप सैंड को रिप्लेस करके कोकोपीट मिक्स करके सेम सारे फर्टिलाइज़र्स आप ऐड कीजिएगा। तो चलिए अब हम इस पॉट में प्लांट को लगा लेते हैं। तो आप हमेशा चेक कीजिएगा कि पॉट में होल होना काफ़ी ज़रूरी है ताकि पानी रुके ना, क्योंकि पानी रुकेगा तो रूट रॉट होगा और हमारा प्लांट जो है मर सकता है। तो आप देख सकते हो इसमें एक होल है, तो एक होल इनफ है इसके लिए। सॉइल पोरस है इसीलिए एक होल काफ़ी है फ्रेंड्स। तो अब मैं इसमें मिट्टी ऐड कर लेती हूँ। तो जब भी आप रिपॉट करते हो विंटर प्लांट्स को तो आप एक बात का हमेशा ध्यान रखिएगा कि इसके रूट बॉल को आपको बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं करना है, यानी आपको इसके रूट बॉल को डिस्टर्ब नहीं करना है। अगर आप इस तरह के पॉली बैग में लाते हो तो पॉली बैग को कट करके या आप इस तरह टीयर करके उसे ध्यान से निकाल लीजिएगा, क्योंकि जो विंटर प्लांट्स होते हैं उनकी रूट्स काफ़ी पतले होते हैं और अगर हमसे गलती से कुछ रूट्स टूट जाए तो प्लांट की ग्रोथ में रुकावट आ सकती है या प्लांट हमारा मर भी सकता है। आप देख सकते हो कितने पतले पतले रूट्स हैं इसकी। तो आपको बहुत ही ध्यान से जो है रूट बॉल को निकालना है और पॉट में लगा लेना है। तो मैं अब इस पॉट में रूट बॉल को लगा लेती हूँ। तो जो विंटर प्लांट्स होते हैं फ्रेंड्स वो काफ़ी ब्यूटीफुल होते हैं। आपको ज़रूर विंटर प्लांट्स को अपने गार्डन में ऐड करना चाहिए। अभी मुझे और भी कई प्लांट्स ऐड करना है अपने गार्डन में। अभी जो है नर्सरीज़ पर काफ़ी प्लांट्स नहीं आए हैं, जैसे कि कैलेंडुला है, गजानिया मुझे और लाना है और बिगोनिया मैं लेकर नहीं आई हूँ। तो काफ़ी सारे ऐसे प्लांट्स हैं जो मुझे अभी और ऐड करने हैं। तो देखते हैं कब तक हमारे नर्सरीज़ पर और ये प्लांट्स आते हैं। तो जितने फ्लावर्स हमारे गार्डन में दिखेंगे उतना ही मन हमारा खुश होता है। तो अगर आपको भी मेरी तरह फ्लावर्स पसंद है तो आप ज़रूर विंटर प्लांट्स को ऐड कीजिए, आपका मन ज़रूर खुश हो जाएगा।
सो, मैंने दोनों petunia को रिपोर्ट कर लिया है। इसी तरह मैंने देखिए टोरेनिया को भी रिपोर्ट कर लिया था। कल ही मैंने इन तीनों प्लांट को रिपोर्ट कर लिया है। तो एक रेक्टेंगुलर पॉट में मैंने इन तीनों को लगा लिया है। देखिए साथ में कितना खूबसूरत लग रहा है। तो आप इस तरह अलग अलग कलर्स के एक ही पॉट में ग्रो कर सकते हो। और ये है मेरा एंजल विंग बिगोनिया जो कि मैंने कटिंग से ग्रो किया था। और देखिए बहुत ही खूबसूरत ये प्लांट होता है बिगोनिया का। और ये डाइंथस के प्लांट भी मैंने रिपोर्ट कर लिए हैं। तो आप भी इसी तरह अपने प्लांट को रिपोर्ट कीजिए, इस तरह की सॉइल दीजिए और देखिए आपका प्लांट बहुत अच्छी फ्लावरिंग करेगा। तो फ्रेंड्स, ये था आज का वीडियो किस तरह हम नर्सरी से लाए हुए विंटर प्लांट्स को रिपोर्ट कर सकते हैं। आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर हेल्पफुल लगे तो ज़रूर वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप सभी अपना ख्याल रखिए, सेफ रहिए, हेल्दी रहिए and thanks a lot for watching my videos friends.